हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हैं स्पिती राइडा फिलाल मैं हूँ खजुराहू में खजुराहू चतरपुर डिस्टिक्ट में पड़ता है जब अलपुर से करीब करीब तीन गंटे का रास्ता है इसका मेरे ख्याल से डेड़ स या 175 किलोमीटर है कि कल रात को हम लोग आए होटल रमाड़ा में हम रुके हुए है होटल का व्यू तुम्हें आपको बात में दिखाऊंगो बहुत ही शांदार है फिलाल यहां से हम फटा-फट ले लेते हैं टिकेट इंडियन टूरिस्ट की टिकेट है यह टूरिस्ट ही ह है इंडियन टूरिस्ट है लगता थोड़ा हो अंग्रेश टाइप के लेकिन है नहीं इंडियन टूरिस्ट की टिकेट 40 रुपए की और फॉरेनर की 600 रुपए सालों ने हमको बहुत लूटा अब हमारी बारी है हम लूटेंगे तो ओवरॉल यह एक फैमिली ट्रिप है मेरी मेरी वाइफ है और हाँ इस ट्रिप की अच्छी बात यह है अभीर याने की मेरा बेटा चोटा सा उसकी यह पहली ट्रिप है और क्या कोइंसिडेंस है पहली बार में अभीर को मैं लेकिया हूं खजरा हो तो फटा-फट से टिकेट लेते अंदर चलते मैं आपको पूरा चल रहा है कोवेड है थोड़ा खतरा अभी भी है हम पूरी तरह सुरक्षित नहीं है तो मास्क जरूरी है अभी इंट्रेंस में बोला कि मास्क पैन लीजे मेरी आदत में गूमने जाएंगे तो यह सारी जीचे में लेके चलता हूं अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो मास्क आपको खरीदना पड़ेगा बाहर काफी मास्क वाले हैं जो दस रुपर पांच रुपर में आपको मास्क दे देंगे तो हमने टिकेट ले ली इंट्रेंस पे हैं चलते हैं एक और काम की चीछ यह जो मेरा कैमरा है जिससे मैं व्लॉग बनाता हूं और आप लोगों से बात होती है कि दे दीगे टिकेट तो यह कंफर्म है कैमरा ले जाने के लिए भी मुझे टिकेट लेनी पड़ेगी अंदर इंट्रेंस बजल बहुत मैंने उनको कंवेंस किया बट सिर्फ 25 रुपर की टिकेट है कोई बहुत बड़ा इस्यू नहीं है आपन दे सकते हैं यह रही कैमरे की टिकेट अपने ले ली है अंदर ड्रोन अलाउट नहीं है फटा बट चलते हैं बागी लोग आगे चले गए मैं हमेशा पीछे ही रह जाता हूं अच्छा जैसा कि आप लोग को पता होगा कि टाइम की पंक्चुलिटी मेरी किसी भी व्लॉग में आप देखोगे सुबह जल्दी उठना टाइम से रेडी होना जहां भी जाना है टाइम मेनेजमेंट अगर आप कहीं भी लेट पहुंचते हो ना तो जितना आप इंजॉय कर सकते थे वह नहीं कर पाते यह सारी बाते किनारे और आप देखिए यह व्यूव कि बहुत ही शांदार है यार अभी तो आपको नॉर्मल मंदिर लग रहे होंगे कि इसके जब अपन जैसे से अंदर जाते ना बहुत मजा आता है अपने वाले कहां गए यार पहले देखा जाए खजराहो group of monuments खजराहो के बारे में बताया जाता है कि यह हिंदू और जैन सब्विता का एक mixture concept है यहां पे मंदिरों का सुबेरे आठ बजे आने के बाद भी दूप इतनी गरम हो चुकी है कि पूछो मत यार सड़ी गर्मी यह तो फिर भी बहुत time management में ने कर लिया हमारे कुछ सांथी अभी नहीं आये क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा कुछ यहां के बारे में पता नहीं है तो हमने ने यहां पर गाइड हाइर किया है इनका नाम है नरेन शर्मा हाई बोल दीजे ओडियंस को अब आगे जो भी है नजारे में दिखाऊंगा नजारों के बारे में एक्स्प्रेनेशन यह देंगे आपको क्योंकि मैं नहीं करके आया हूं सौरी टू से बढ़ ठीक है चलता है जब ऐसे लोग है तो इनके सुपरनेशन पावर्स का हमें एडवांटेज लेना चाहिए सुपरनेशन क्यों सुपरनेशन नहीं हुआ यह मजा कड़ा दिया खेर यह सब छोड़िये मैं आपको मिलाने वाला था अबीर से यह है अबीर फिलाली यह स्लीप मोड में है सुबै छे बज़े से इसी ने मेरी सुपरनेशन खोली है तो यह भी एक प्लस पोइंट है नहीं तो मैं तो सोता ही रह जाता यह एक्च्छल सुपरनेशन पावर कुछ कहना चाहोगी नहीं बस जित्ता कहना दा मैंने कह लिया ठीक है जो कि चंदेल राजाओं के द्वारा बनवाए गए थे नौ से बाहमी सताब्दी के बीच में एक हजार से जादा पुरानी यह सारे मंदिर है क्यों बनाए गए थी यह सारे मंदिर खजराहो में चो कि जोग्रफी कली देखें कि चारों तरप से पहाडों से घिरा हुया अगाइड साब जो एक्सप्लें कर रहें उसमें टाइम बहुत लगेगा तो मैं क्या कर रहा हूं उनसे चीजें सुन ले रहा हूं फिर मैं आप लोगो शॉट में बताता हूं फिलाल आम लोगे लक्ष्मान मंदिर में इसका कंस्ट्रक्शन आप लोग देखिए इन मंदिरों के बारे में गाइड साब में बताया एक खास बार क्योंकि यह सारे मंदिर खंडित हैं खंडित का मतलाब लोगों ने यहां पर मूर्तियां वगेरा जो है तोड़ तोड़ के चुरा ली हैं तो इसकी पूजा नहीं की जाती है जैसा कि हिंदू धर्म में आप लोगों सबी को पता होगा खंडित मूर्तियों की खंडित मंदिरों की पूजा नहीं की जाती तो यहां पर हम सरफ घूमने आ सकते हैं और एक और मंदिर है वह है जैश्री मंगे मा क्या नाम है उसका मतंगेश्वर महादेर वहां पर शिवलिंग बताया जाता है कि इस तरह है कि शिवलिंग एंपी में इंडिया में मद्यप्रदेश में दो हैं एक यहां खजराहो में और दूतरा बोश्पूर में यह वाला तो मैं आपको घुमाऊंगा फिल आर गाइड साब की सुन लेते हैं मतलब जो रिस्टोर जिन भी आर्टिस्ट में किया है वह ऐसा करने होंगा है कि इन मंदिरों की खास बात यह इसमें काफी सारा पोर्ट्रेंट रेस्टोल किया गया है क्योंकि टाइम के साथ लोगों ने मूर्थिया क्या किया तोड़ तोड़ के चुरा के अपने घर लेके चले गए खेर वो सब छोड़ो आप इन्जॉय करें इसको क्या शांदार नकाशिया है यार कि असा लगता है जैसे महला हो चुकि उसके भी लंबे बाल है आभूशा वोई है और ड्रेस वोई है जो महलाएं पहने हुए है और इसी खजूर के पेड से खजराहो का नाम पड़ा है बहुत सारे खजूर के पेड से चारो तरफ इसलिए खजूराहो बोला गया है इसको ई equivalent कि अपने लेफ्त में के लेफ्ट में कि लगए लेड़ी किस तरीके से खडै हुई है और अपना ही योवन देख रही है अपनी ही सुन्दरता दिख रही देखें उसके चेहरे का भाव और सारी की डिजान देखें बहुत ही सुन्दर है फिर अपने एक्स्ट्रीम राइ मुझे तो impossible लग रहा है क्योंकि यहां पर जो बारीकिया है जो मूर्ति नकाशिया है उसको explain कर पाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है लेकिन ultimate है जिस बारीकी से पहले के राजा महराजा लोगों ने अपने कारीगरों से इन नकाशियों को करवाया है काविले तारीफ है यह देखिए सारे मंदिर मैं आपको गुमाँगो इस व्लॉग में बट explanation करने में क्या होगा यह व्लॉग करीब करीब डेट से दो घंटे का खिच जाएगा जो कि मुझे नहीं लगता कि आप enjoy कर पाओगे क्योंकि मेरा परपास होता है कि मैं अपने व्लॉग के प्रूप आपको enjoy करवा पाऊँ अभी तक हम लक्सवन मंदिर में ही है इस चिला लेक देखिए आप क्या बारीकी से संस्क्रिट में लिखा गया है पूरा इस मंदिर का इतिहास मेरे को तो पढ़ते नहीं बनता कि यह यही है इडिया और इस प्लैटफर्म के पहले यहां पर राइल फंदी बैठती थी राइट और लेफ लेट नहीं करादार बैठते थे और यह जो पूजा होती होता है आप यहां करेंगे तो यह वाला मेरा फेवरेट है आज का जो लेडिस लोग को यह बड़े नाकून कहलेगी रानिया मारानिया यह सब करती रहते थे तो सुन लोग तुम लोग जो है ना कुछ बहुत नया नहीं कर रहे हैं ना खजराहो की हर मूरती में एक कहानी चुकी हुई है और यह कहानी आपको तभी समझ में आएगी जब आप यहां पर कोई गाइड हायर करते हैं मैं इसके पहले दो बार खजराहो आ चुका हूँ मैंने यह मिश्टेक की थी आप आओगे अगर ऐसी आओगे ना कोई गाइडेंस नहीं या आप होमवक नहीं करके आजाओ जो नौलेज यहां पर गाइड आपको दे सकता है ना आपको जनरली वो चीजें खुद से समझ में नहीं आएगी हर मूरती में एक कहानी चुपी हुई है और अब वो चीजें आपको यहां आने के बाद ही पता चलेंगी वीडियो में मैं सरे आपको दिखा सकता हूं इतना ज्यादा एक्स्प्लेनेशन कर बाना बहुत मुश्किल है कि मंदिर के अंदर कामसूत्रा से रिलेटेड कंस्ट्रक्शन क्यों है क्या हमारे जीवन के चाहर पूरुश पूरुशार्थ होते हैं दर्म अर्थ काम मोख्ष तो यह काम हैं था În가요 तो उष चीज को कुछ भी आज के इनसान अभी इन्वैंट नहीं किया यह सब काफी पुराणी चीज्य यहीं सब हो में मूर्तियों के दवारा रिप्रेजेंट किया गया है काफी सारी चीजें इसके अलावा भी है मंदिर है नकाशियां है बहुत कुछ है अभी एक मंदिर तो हो गया हम दूसरे मंदिर जा रहे हैं वहां की शिमिवी में आपको दिखाता हूं तो दोस्तों यह था पूरा घजराहों के टैंपल्स और भी बहुत कुछ है जो कि मैंने खुट नजा किया उसके क्लिप्स हैं बहुत बड़े बड़े हैं फिर मैं ही सब कुछ आप लोग यहीं पर देखा दूँगा तो खजराओ तो आप आओगी नहीं तो प्लीज यहां आईए यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताएं क्योंकि आपके कमेंट में इल्ले कितने जरूरी होते हैं यह तो आप जानते ही हैं एक मंदिर यह भी है मैं घूम किया गया अंदर नकाशियां इतनी बारीक हैं कि उस जमाने में पता नहीं कौन से क्यूपमेंट्स तब वो लोग यूज करते रहे होंगे है एक है इस वीडियो को ज्यादा बड़ा ना करते हुए मैं इसको यहीं करता हूं यहां से मैं जा रहे हैं अपने होटेर वहां पर पूल है पूल में नाहेंगे मस्ती करेंगे पूरा आपको रमाड़ होटल घुमाता हूं बहुत शानदार वीव है तो तब तक के लिए ब